Welcome friend, नमस्कार। मैं Dr. Pradeep Kumar आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। भाइयों, काफ़ी सारे लोगों के शरीर का वजन कम हो जाता है, लेकिन काफ़ी सारे लोगों को यह पता नहीं होता है कि वजन के कम हो जाने के क्या कारण होते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी सारे लोग अपनी वक्त पर सही जांचों को कराकर बीमारी का पता करके उसका सही इलाज नहीं करा पाते हैं, जिसकी वजह से उनके शरीर में कोई बीमारी होती है, जिसकी वजह से उनका वजन कम हो रहा होता है। उस बीमारी का पता उनको नहीं लग पाता है और वो बीमारी बढ़ जाती है, जिससे उनकी मौत हो जाती है। तो भाइयों, अगर आपके शरीर का वजन पिछले छः महीने के भीतर में कम हो रहा है तो भाइयों, वजन के कम होने के क्या कारण होते हैं, इस विषय में पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। तो भाइयों, इस वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करें। शुगर की बीमारी में वज़न कम हो जाता है, टीबी की बीमारी में वज़न कम हो जाता है, हाइपर थायरॉयडिज्म थायराइड में वज़न कम हो जाता है, एच आई वी एड्स की बीमारी में वज़न कम हो जाता है, कैंसर के हो जाने पर वज़न कम हो जाता है, सिली एक रोग में वज़न कम हो जाता है, रूमेटॉइड गठिया में वज़न कम हो जाता है, ज़्यादा चिंता और तनाव को करने से वज़न कम हो जाता है, अचानक से ज़्यादा व्यायाम को करने से वज़न कम हो जाता है, अल्सरेटिव कोलाइटिस या पेप्टिक अल्सर में वज़न कम हो जाता है, आईबीडी रोग में वज़न कम हो जाता है, पेनक्रियाज की सूजन में वज़न कम हो जाता है, ज़्यादा शराब या नशीली दवाइयों का प्रयोग करने से वज़न कम हो जाता है, एडिसन रोग में वज़न कम हो जाता है, पार्किंसंस रोग में वज़न कम हो जाता है। तो भाइयों, इन सभी कारणों से शरीर का वज़न कम हो जाता है। तो भाइयों, अगर आपके शरीर का वज़न कम हो गया है तो आप सही डॉक्टर के पास जाएं और जांचों को कराकर बीमारी का पता करके उस बीमारी का सही डॉक्टर से इलाज कराएं, तो आपकी ये समस्या ठीक हो जाए। भाइयों, अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट करें, मैं आपके हर कमेंट का जवाब ज़रूर दूंगा। नमस्कार।